हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online study point पर। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय दिवस। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाला है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, हमारा जो Static GK का जो ये वीडियो है महत्वपूर्ण राष्ट्रीय दिवस, इसका पार्ट वन ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। अगर ये वीडियो आप लोग नहीं देखें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाइए, लिंक दिया गया है, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। मैं आपको बता दूं, ये जो पार्ट टू वीडियो होने वाला है इसमें हम लोग मई से लेकर दिसंबर तक जितने भी महत्वपूर्ण दिवस हैं इसको देख लेंगे। और जो है दोस्तों, जो पहला पार्ट में एक दिवस छूट गया था, उड़ीसा का राज्य दिवस, जो पहले पार्ट में हम लोग जनवरी से लेकर अप्रैल तक देखे थे, लेकिन अप्रैल का एक दिवस छूट गया था जो उड़ीसा का राज्य दिवस था। आइए यहीं से पढ़ना शुरुआत करते हैं आज का वीडियो में। जो एक अप्रैल को मनाते हैं उड़ीसा का राज्य दिवस। क्यों मनाते हैं एक अप्रैल को उड़ीसा का राज्य दिवस? जो उड़ीसा राज्य का गठन हुआ था एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा राज्य का गठन हुआ था, इसीलिए एक अप्रैल को उड़ीसा का राज्य दिवस के रूप में मनाते हैं। और उड़ीसा का जो राज्य दिवस है दोस्तों, इसको उत्कल दिवस भी कहा जाता है। कौन सा दिवस कहते हैं? उत्कल दिवस। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो क्वेश्चन है काफ़ी बार पूछा गया है दोस्तों। आइए देख लेते हैं मई महीने के कौन कौन से दिवस इंपॉर्टेंट है। मई महीने के जो ग्यारह मई है, इस दिन को मनाया जाता है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह मई को। और ग्यारह मई उन्नीस सौ निन्यानवे को पहली बार इसको मनाया गया था। और राष्ट्रीय डेंगू दिवस कब मनाते हैं? सोलह मई को राष्ट्रीय डेंगू दिवस मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये सारे दिवस। तो आइए अगले जो दिवस है उसको देख लेते हैं। अगला जो हमारा दिवस है दोस्तों वो है राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस। और राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाते हैं? इक्कीस मई को राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस मनाते हैं। और इस दिन का मनाने का उद्देश्य क्या है? जो आतंकवाद के असामाजिक कृत्य और मानव पीड़ा और जीवन पर इसके प्रभाव के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। इसीलिए इक्कीस मई को क्या मनाते हैं? आतंकवाद विरोधी दिवस। जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी हैं, इसके पुण्यतिथि के रूप में मनाते हैं इक्कीस मई को। भारत के सातवें प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी और इनका हत्या जो है इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे में एल टी टी ई के द्वारा कर दिया गया था। किसके द्वारा? L T T E, liberation tiger of Tamil Eelam, इसी के द्वारा इनका हत्या कर दिया गया था। कब? इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे को। इसीलिए इक्कीस मई को क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय आतंकवाद दिवस। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। अगला जो हमारा दिवस है दोस्तों वो है हिंदी पत्रकारिता दिवस। कब मनाते हैं? तीस मई को हिंदी पत्रकारिता दिवस मनाते हैं। जो तीस मई 1826 को भारत का पहला हिंदी अखबार प्रकाशित हुआ था, जिसका नाम था दोस्तों उदंत मार्तंड। उदंत मार्तंड जो अखबार था भारत का पहला हिंदी अखबार था और इसे प्रकाशित किया गया था 30 मई 1826 को। इसीलिए 30 मई को हम लोग क्या मनाते हैं? हिंदी पत्रकारिता दिवस मनाते हैं। आइए दोस्तों, मई में जितने भी राज्य दिवस हैं उसको देख लेते हैं। एक मई को हम लोग मनाते हैं महाराष्ट्र और गुजरात के राज्य दिवस मनाते हैं। और 16 मई को हम लोग क्या मनाते हैं? सिक्किम का राज्य दिवस। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये दिवस, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि 16 मई 1975 को सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बना था, इसीलिए 16 मई को हम लोग क्या मनाते हैं? सिक्किम का राज्य दिवस। और दोस्तों 30 मई को गोवा का राज्य दिवस मनाते हैं, क्योंकि 30 मई उन्नीस सौ सतासी को गोवा भारत का 25वां राज्य बना था, इसीलिए 30 मई को हम लोग क्या मनाते हैं? गोवा का राज्य दिवस, जो 25वां राज्य बना था दोस्तों 30 मई उन्नीस सौ सतासी को, इसीलिए गोवा का राज्य दिवस 30 मई को मनाया जाता था। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। आइए अगले महीने जुलाई के जितने भी इम्पोर्टेंट दिवस हैं उसको देखने वाले हैं। जो जुलाई में एक जुलाई है, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस एक जुलाई को मनाया जाता है। अगला जो हमारा दिवस है वो है तेईस जुलाई। तेईस जुलाई को क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय प्रसारण दिवस। और लोक सेवा प्रसारण दिवस बारह नवंबर को मनाते हैं, ये भी आपको याद रखना है। हर साल जो है तेईस जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस जो दिन है उन्नीस सौ सत्ताईस में देश में पहली बार रेडियो प्रसारण भारतीय प्रसारण कंपनी के तहत बॉम्बे स्टेशन में प्रसारित किया गया, इसीलिए हम लोग तेईस जुलाई को क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय प्रसारण दिवस। तो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। और लोक सेवा प्रसारण दिवस मैंने बताया बारह नवंबर को मनाया जाता है। आइए अगले महीने जो अगस्त महीने के जितने भी इम्पोर्टेंट दिवस हैं उसको देख लेते हैं। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाते हैं? सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? केंद्र सरकार ने हथकरघा उद्योग के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से जुलाई 2015 में सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप में घोषित किया। इसीलिए सात अगस्त को क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाते हैं। सात अगस्त को ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल विभाजन के विरोध में 1905 में कलकत्ता टाउन हॉल में शुरू किए गए स्वदेशी आंदोलन को मनाने के लिए राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप में चुना गया था। इस आंदोलन का उद्देश्य घरेलू उत्पादों और उत्पादन प्रक्रियाओं को पुनर्जीवित करना था। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। जो राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाते हैं वो सात अगस्त को मनाते हैं। अगला जो हमारा दिवस है दोस्तों वो है बीस अगस्त। बीस अगस्त को सद्भावना दिवस के रूप में मनाते हैं, जो हमारे भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती मनाने के लिए हर साल 20 अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, 20 अगस्त को जो दिवस हम लोग मनाते हैं वो जो दिवस है वो है सद्भावना दिवस, तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों।
जो 29 अगस्त है राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं। कब मनाते हैं दोस्तों? 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं। राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को हॉकी के महानायक मेजर ध्यानचंद की जयंती पर मनाया जाता है। जो मेजर ध्यानचंद हैं इसके जयंती पर हम लोग 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं। तो आइए हम लोग अगले महीना सितंबर में जितने भी महत्वपूर्ण दिवस हैं उसको देख लेते हैं। एक से लेकर सात सितंबर जो मनाते हैं राष्ट्रीय पोषण सप्ताह दिवस मनाते हैं। एक से लेकर सात सितंबर कौन सा मनाते हैं? राष्ट्रीय पोषण सप्ताह। जो राष्ट्रीय पोषण सप्ताह उन्नीस सौ बेरासी में खाद्य और पोषण बोर्ड द्वारा शुरू किया गया था और सितंबर के पहले सप्ताह में पूरे देश में मनाया जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो राष्ट्रीय पोषण सप्ताह दिवस मनाते हैं एक से लेकर सात सितंबर तक मनाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए देख लेते हैं अगला जो हमारा दिवस है वो है शिक्षक दिवस। राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाते हैं? पाँच सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, जो उन्नीस सौ बासठ से डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन को भारत में हर साल पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। और पाँच अक्टूबर को दोस्तों विश्व शिक्षक दिवस मनाते हैं। मैंने कहा आप लोग क्या करो, रिलेट करके पढ़ा करो। जैसे कि पाँच सितंबर को क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। अब सोचो विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। हमारा जो अगला दिवस है दोस्तों वो है पंद्रह सितंबर। पंद्रह सितंबर को इंजीनियर दिवस के रूप में मनाते हैं। जो एम विश्वेश्वरैया का जन्मदिन पंद्रह सितंबर भारत में इंजीनियर दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इंजीनियर दिवस कब मनाते हैं? पंद्रह सितंबर को मनाते हैं। आगे है दोस्तों हमारा जो दिवस वो है अक्टूबर। अक्टूबर में राष्ट्रीय पोस्ट दिवस मनाते हैं दस अक्टूबर को। दस अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाते हैं? राष्ट्रीय पोस्ट दिवस दस अक्टूबर को मनाते हैं। और विश्व डाक दिवस प्रत्येक वर्ष नौ अक्टूबर को मनाया जाता है। जो अठारह सौ चौहत्तर में यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन की स्थापना की वर्षगांठ पर मनाया जाता है राष्ट्रीय पोस्ट दिवस। और भारतीय डाक उत्सव जो विश्व डाक दिवस का एक विस्तार है, इसीलिए 10 अक्टूबर को हम लोग राष्ट्रीय पोस्ट दिवस मनाते हैं और 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाते हैं। आप लोगों को याद रखने हैं दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आठ आठ अक्टूबर जो है भारतीय वायुसेना दिवस मनाते हैं। भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाते हैं? आठ अक्टूबर को। और 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जो भारतीय वायुसेना की स्थापना आठ अक्टूबर 1932 को किया था। कब किया था? भारतीय वायुसेना का जो स्थापना किया था दोस्तों वो 8 अक्टूबर 1932 को किया था। इसीलिए 8 अक्टूबर को क्या मनाते हैं? जो वायुसेना दिवस मनाते हैं।
तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना। हमारा जो अगला दिवस है दोस्तों वो है आई टी बी पी स्थापना दिवस, जो कि 24 अक्टूबर को मनाते हैं। आई टी बी पी दिवस, जो आई टी बी पी स्थापना दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि दोस्तों भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल को 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को इसका स्थापना किया गया था, इसीलिए आई टी बी पी जो स्थापना दिवस 24 अक्टूबर को मनाते हैं। जो उन्नीस सौ बासठ में भारत चाइना के युद्ध के मुद्दे नज़र रखते हुए सी आर पी एफ अधिनियम के तहत इसका गठन किया गया था। सी आर पी एफ अधिनियम के तहत किसका गठन किया गया था दोस्तों? जो भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल है इसको। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। 24 अक्टूबर को क्यों मनाते हैं आई आई टी बी पी दिवस, तो आप सभी को याद रखना है। हमारा जो अगला दिवस है दोस्तों वो है 31 अक्टूबर, और 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं, जो सरदार वल्लभ पटेल की जो 144वीं जयंती के रूप में हम लोग राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। अगला जो हमारा दिवस है वो है नवंबर महीने की। नवंबर महीने में जो नौ नवंबर को मनाते हैं राष्ट्रीय कानून सेवा दिवस। राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस कब मनाते हैं? 9 नवंबर को, क्योंकि दोस्तों राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस 9 नवंबर को सभी भारतीय जो सभी नागरिकों के लिए उचित, निष्पक्ष और न्याय प्रक्रिया सुनिश्चित करने के लिए जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। जो राष्ट्र राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस की शुरुआत सबसे पहले उन्नीस सौ पंचानवे में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने समाज के गरीब और कमजोर वर्गों को सहायता और प्रदान करने के लिए स्थापना किया गया था उन्नीस सौ पंचानवे में, इसीलिए 9 नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये दिवस। आइए देख लेते हैं अगला जो हमारा दिवस है वो है 11 नवंबर। 11 नवंबर को क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाते हैं? 11 नवंबर को। 11 नवंबर 2008 से राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह तारीख स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती के लिए मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। अगला जो हमारा दिवस है दोस्तों वो है 16 नवंबर। 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाते हैं। राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाते हैं? 16 नवंबर को। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रेस काउंसिलिंग की स्थापना 4 जुलाई 1966 को भारत में हुई थी, जिसने 16 नवंबर 1966 में अपना काम शुरू किया था, इसीलिए 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस कहते हैं। जो 16 नवंबर 1966 को प्रेस काउंसिल की स्थापना तो 4 जुलाई जो है 1966 को हो गया था, लेकिन 16 नवंबर से काम शुरू किया 16 नवंबर 1966 से, इसीलिए 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला जो हमारा दिवस है दोस्तों वो है सत्रह नवंबर। सत्रह नवंबर को कौन सा दिवस मनाते हैं? राष्ट्रीय मिर्गी दिवस। सत्रह नवंबर को भारत में मिर्गी के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए हर साल राष्ट्रीय मिर्गी दिवस के रूप में मनाया जाता है। मिर्गी एक विकार होता है जिसमें मस्तिष्क में तंत्रिका कोशिका गतिविधि परेशान होती है, जिससे दौरे पड़ जाते हैं। इसीलिए हम लोग इसी को दूर करने के लिए सत्रह नवंबर को राष्ट्रीय मिर्गी दिवस के रूप में मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। अगला जो हमारा दिवस है दोस्तों वो है चौदह नवंबर, और चौदह नवंबर को राष्ट्रीय बाल दिवस मनाते हैं। बाल दिवस हर साल चौदह नवंबर को भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की याद में मनाया जाता है, जिसका जन्म अठारह सौ नवासी में इसी दिन हुआ था, जो चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी में। इसीलिए हम लोग इसका जो जन्मदिन पर हम लोग क्या मनाते हैं? बाल दिवस। और विश्व बाल दिवस कब मनाते हैं? बीस नवंबर को मनाया जाता है। मैंने कहा आप सभी लोग रिलेट करके पढ़ा करो, तभी आप लोगों को याद रहेगा। जो राष्ट्रीय बाल दिवस चौदह नवंबर को और विश्व बाल दिवस बीस नवंबर को मनाया जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। अगला जो हमारा दिवस है वो है उन्नीस नवंबर। उन्नीस नवंबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाते हैं? उन्नीस नवंबर को। राष्ट्रीय एकता दिवस हर साल उन्नीस नवंबर को मनाया जाता है, क्योंकि भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की जयंती के रूप में मनाया जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। अगला जो हमारा दिवस है वो है राष्ट्रीय कानून या फिर संविधान दिवस बोलते हैं। छब्बीस नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। संविधान दिवस कब मनाते हैं? छब्बीस नवंबर। भारत के संविधान को अपनाने के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष 26 नवंबर को भारत में मनाया जाता है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत की संविधान सभा ने भारत के संविधान को अपनाया और 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। इसीलिए हम लोग 26 नवंबर को क्या मनाते हैं? संविधान दिवस या फिर राष्ट्रीय कानून दिवस भी इसको बोलते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना। अगला जो हमारा दिवस है दोस्तों वो है 26 नवंबर। 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाते हैं, क्योंकि दोस्तों डॉक्टर वर्गीज कुरियन के सम्मान के लिए मनाया जाता है, जिन्हें भारत की श्वेत क्रांति के जनक माना जाता है। तो भारत के श्वेत क्रांति के जनक कौन है? डॉक्टर वर्गीज कुरियन। और इसी के जो है हम लोग मनाते हैं 26 नवंबर को क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय दुग्ध दिवस। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आइए हम लोग नवंबर में जितने भी राज्य के जो दिवस मनाते हैं उसको देख लेते हैं। एक नवंबर को कौन कौन राज्य दिवस के जो राज्य दिवस मनाते हैं? तमिलनाडु हो गया, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पंजाब, हरियाणा, कर्नाटक, केरल, ये सारे जो है राज्य का राज्य दिवस मनाते हैं एक नवंबर को। कौन कौन से राज्य के एक बार और देख लो।
तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पंजाब, हरियाणा, कर्नाटक और केरल के राज्य दिवस एक नवंबर को मनाते हैं। आप सभी को याद रखना है। और नौ नवंबर को दोस्तों उत्तराखंड का राज्य दिवस मनाते हैं। और पंद्रह नवंबर को किसका राज्य दिवस मनाते हैं? झारखंड का राज्य दिवस, जो झारखंड के आदिवासी नेता बिरसा मुंडा का जन्मदिन पर हम लोग पंद्रह नवंबर को झारखंड का राज्य दिवस मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है। आइए अगले महीने के जो दिवस देख लेते हैं, दिसंबर के। दिसंबर में दो दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाते हैं। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाते हैं? दो दिसंबर को। यह उन लोगों की याद में मनाया जाता है जिन्होंने दो दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल गैस त्रासदी में अपना जान गंवा दी थी। जो भोपाल गैस त्रासदी हुआ था, इसमें जो इन्होंने अपना जान गंवा दिया था, इसी के याद में हम लोग राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस दो दिसंबर को मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और भारतीय नौसेना दिवस कब मनाते हैं? चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाते हैं, जो उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध में ऑपरेशन ट्राइडेंट चला गया गया था उन्नीस सौ इकहत्तर में चार दिसंबर को, इसीलिए जो है भारतीय नौसेना दिवस चुना गया। अगला जो हमारा दिवस है दोस्तों वो है भारतीय सशस्त्र बल झंडा दिवस, तो सात दिसंबर को मनाते हैं। यह भारतीय सशस्त्र बलों के कर्मियों के कल्याण के लिए भारत के लोगों से धन संग्रह के लिए भारत को समर्पित एक दिन है, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ उनचास से सात दिसंबर को जो है भारत में प्रत्येक वर्ष जो है मनाया जाता है भारतीय सशस्त्र बल झंडा दिवस। कब से? उन्नीस सौ उनचास से सात दिसंबर को, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हमारा जो अगला जो दिवस है वो है चौदह दिसंबर, और चौदह दिसंबर को क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाते हैं? चौदह दिसंबर को। यह हर साल चौदह दिसंबर को मनाया जाता है, जो उन्नीस सौ इक्यानवे में के बाद भारत में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद हर एक साल भारत में चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाते हैं, जो ऊर्जा मंत्रालय के तहत ब्यूरो ऑफ एनर्जी जो efficiency, bureau of energy efficiency के जो हर साल समारोह मनाया जाता है। इसी के समारोह में हम लोग क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस चौदह दिसंबर को, तो आप सभी को याद रखना है। जो विजय दिवस या फिर जीत दिवस का मनाते हैं सोलह दिसंबर को, क्योंकि यह भारत में सोलह दिसंबर को पाकिस्तान से जो बांग्लादेश की मुक्ति के लिए उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान पर भारतीय सेना की जीत के लिए मनाया जाता है। और कारगिल विजय दिवस, ये आपसे अगर पूछे दोस्तों को कारगिल विजय दिवस मनाते हैं, और विजय दिवस केवल पूछे तो सोलह दिसंबर को विजय दिवस मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप सभी को याद रखना है। हमारा जो अगला दिवस है दोस्तों वो है राष्ट्रीय गणित दिवस। कब मनाते हैं? बाईस दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाते हैं, क्योंकि भारतीय जो गणितज्ञ थे श्री प्रतिभा श्रीनिवास रामानुजन की जयंती पर हम लोग 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगला जो हमारा दिवस है वो है तेईस दिसंबर। तेईस दिसंबर को किसान दिवस के रूप में मनाते हैं। जो पूर्व पीएम जो थे चौधरी चरण सिंह, इसी के जन्मदिन पर हम लोग किसान दिवस मनाते हैं तेईस दिसंबर को, क्योंकि दोस्तों किसानों के हक में ये बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी है, इसीलिए हम लोग किसान दिवस के रूप में मनाते हैं तेईस दिसंबर को। आप सभी को मैंने उसमें भी बताया होगा, जो इम्पोर्टेंट समाधि स्थल वाला जो वीडियो है उसमें मैंने बताया सारी चीज़। अगर आप लोग देखे होंगे तो आप लोग को पता होगा, जो शुरू से लेकर अंत तक देखा करो सारे चीज़ जो है, हर जो है वीडियो से मैंने जो चीज़ बताने होता है हर वीडियो में जो रिपीट करता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। यहाँ पर मैं ऐसे ही बता के निकल जाता, जो कि किसान दिवस कब मनाते हैं तेईस दिसंबर को। चलो अब अगला क्वेश्चन, लेकिन इसका कारण तो जान लो, तेईस दिसंबर को क्यों मनाते हैं किसान दिवस? जो पूर्व पीएम जो थे चौधरी चरण सिंह, इसका जन्मदिन है। तो ये सारा चीज़ पढ़ोगे तब ना, तो डिटेल में पढ़ा करो। मैं तो पहले बोलूँगा जो भी आप लोग पढ़ रहे हो डिटेल में पढ़ा करो ताकि आपको आगे दिक्कत ना हो। अगर आप, आप लोग ऐसे याद सिर्फ रखोगे तेईस दिसंबर को कौन सा दिवस मनाते हैं, किसान दिवस। अगर आपसे ये क्वेश्चन में पूछ दे दो चौधरी चरण सिंह के जन्म दिवस पर हम लोग कौन सा दिवस मनाते हैं, तो आप लोग नहीं कर पाओगे। इसीलिए मैं कहता हूँ पूरे डिटेल में पढ़ा करो दोस्तों। और दोस्तों आप लोग, मैं जो वादा किया था, जो मैं, जो मैं आप लोगों से वादा किया था वो वादा निभा रहा हूँ। मैंने बोला Complete Static GK पढ़ाऊँगा तो पढ़ाऊँगा दोस्तों। आप लोग बोले थे जो कि शेयर करेंगे, तो अभी तक आप लोग शेयर कहाँ किए हैं, मात्र तीन से चार हज़ार लोग देख रहे हैं। तो इसको शेयर करो यार, दस पंद्रह हज़ार तक कम से कम करो तो, तो ही हो पाएगा दोस्तों। मैं आपको बोल रहा हूँ तो ही हो पाएगा। एक तो देखो कितना मेहनत करते हैं, एक तो PDF बनाना, अकेले ही सारा काम करता हूँ, PDF बनाना, फिर उस PDF को जो है अच्छे से चेक करना कहीं गलत ना हो जाए, तो सारे चीज़ जो है बहुत अच्छे से चेक होता है, चेक करना कहीं गलत ना हो जाए, फिर जो है आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ। तो काफ़ी मेहनत होता है, एक एक डाटा अलग अलग सोर्स से उपलब्ध करता है, ऐसे नहीं जो कि कहीं से ऐसे ही मिल गया हो, बहुत सारे डाटा से हम लोग इकट्ठा करके इसको बनाते हैं, ऐसे थोड़े हो गया। वैसे तो सब कोई बता देता है किसान दिवस तेईस दिसंबर को मनाते हैं, आखिर किसान दिवस तेईस दिसंबर को क्यों मनाते हैं, इसको जो है बताने के लिए पढ़ना पड़ता है और बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ता है। इसीलिए आपको एक ही जगह पे हर कुछ मिल जा रहा है, सब कुछ मिल जा रहा है, कंप्लीट, यानी कि कंप्लीट। जो आपको दिवस से पूछे तो इस तरह किसी को नहीं मालूम होगा। आ, जाके आप अपने दोस्तों के साथ पूछिएगा, जो हमारा क्लास नहीं लेता है उसको पूछिएगा आखिर तेईस दिसंबर को किसान दिवस क्यों मनाते हैं, वो नहीं बता पाएगा। या फिर और जो दिवस में हमने बताया वो नहीं बता पाएगा। तो आप लोग जो है बहुत सही जगह पे पढ़ रहे हो, बहुत अच्छा जो है कंटेंट है ये सब। आप लोग जो है सिर्फ क्या करो, शेयर करो। इसीलिए मैं कहता हूँ आप लोग शेयर करो तभी हो पाएगा यार। अगर आप लोग बोलोगे दो वीडियो डेली दो वीडियो बना दूंगा, लेकिन जो है हमारा वीडियो पर व्यूज आना चाहिए, सिर्फ यही दोस्तों। क्योंकि अगर व्यूज नहीं आएगा तो एक तो मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ दोस्तों, उसका कोई जो है मेहनत का कोई रिजल्ट नहीं दिख रहा है। आप लोग जो है रिजल्ट दिखाइए, तब हम लोग भी और मेहनत करेंगे। अगर वो ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। अगला जो हमारा दिवस है वो है 24 दिसंबर। 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाते हैं। कौन सा दिवस मनाते हैं? राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस जो मनाते हैं दोस्तों वो 24 दिसंबर को मनाते हैं। इस दिन को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई थी, इसीलिए राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाते हैं? 24 दिसंबर को मनाते हैं। आप सभी को याद रखना है। और सुशासन दिवस कब मनाते हैं? 25 दिसंबर को। आप सभी को मालूम होगा, जो हमारा समाधि स्थल का वीडियो नहीं देखें जाके देखो, वहाँ भी मैंने बताया है जो अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन पर हम लोग क्या मनाते हैं? सुशासन दिवस। क्या करोगे यार, देखो जाके, अगर नहीं देखें तो समाधि स्थल वाला वीडियो जाके देखो, इस प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाके वहां से देख लो। अगला जो हमारा दिवस है और आज का अंतिम दिवस है वो है 1 दिसंबर। 1 दिसंबर को नागालैंड का राज्य दिवस मनाते हैं, जो 1 दिसंबर उन्नीस को नागालैंड देश का सोलहवां राज्य बना था। नागालैंड जो भारत का सोलहवां राज्य बना है, कब? 1 दिसंबर उन्नीस को। इसीलिए 1 दिसंबर को क्या मनाते हैं? नागालैंड का राज्य दिवस मनाते हैं। दोस्तों आज का ये अंतिम दिवस था और दिवस आज कंप्लीट हो गया है। मैं आप लोगों से बताना चाहता हूँ, हमारा जो, जो Static GK का जो प्लेलिस्ट मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप लोग जाके देख सकते हैं Complete Static GK का सिलेबस। अगर आप लोग सिलेबस नहीं देखोगे तो पता कैसे चलेगा इस जो कोर्स में कितने टॉपिक कराए जाएंगे। तो सिलेबस का वीडियो देखो, उसके बाद महापुरुषों के समाधि स्थल का भी वीडियो आ गया है, फिर भारत के सही सभी जो टाइगर रिजर्व है इसका भी वीडियो आ गया है, और एक वीडियो आ गया है जो महत्वपूर्ण राष्ट्रीय दिवस का जो पार्ट वन का वीडियो आ गया वो भी आ गया है, उसको भी आप लोग जाके देखो। प्लेलिस्ट का जो लिंक मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग देखो। मैं आपको और एक चीज़ बता देता हूँ, हमारा जो हर वीडियो का PDF मिलता है, हर वीडियो का PDF वो भी ए फोर साइज में दोस्तों, ताकि आप लोग क्या करो, प्रिंट आउट निकलवा लो। जो, जो भी टॉपिक कंप्लीट होता है उसका प्रिंट आउट निकलवा लो और बार बार देखा करो, वीडियो को देखो और जो है रिवीजन करा करो, तभी एक बार में हर चीज़ याद नहीं होता है, रिपीटेशन से याद होता है। बार बार देखो, कितना अगर आप लोग जो है वो PDF को निकलवा लोगे निकलवा लोगे तो पाँच मिनट नहीं लगेगा कंप्लीट जो है दिवस को जो निपटा दोगे, पाँच मिनट नहीं लगेगा हम जो है समाधि स्थल को निपटा दोगे। इसीलिए आप लोग जो है प्रिंट आउट निकलवा लो, आप सभी के लिए बेहतर रहेगा। दोस्तों मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। ऐसे ही पढ़ते रहिएगा और हमारे वीडियो को आप लोग शेयर नहीं करते हैं दोस्तों, प्लीज़ शेयर करा करो। इसीलिए हम लोग बोलते हैं आप लोग जितना शेयर करोगे उतना हम लोगों को मोटिवेशन मिलेगा एक अगली वीडियो बनाने के लिए। अगर आप लोग बोलोगे तो मैं Static GK के साथ साथ जो है पॉलिटी का भी इसी तरह सेशन स्टार्ट कर दूंगा। तो आप लोग बोलो या फिर कमेंट करके बताओ। आप लोग कमेंट नहीं करते हो, कमेंट करके बताओ आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, कमेंट करके, तब मेरे जो है अच्छा लगता है कमेंट को पढ़ के, हर एक कमेंट पढ़ता हूँ मैं, इसीलिए आप लोग कमेंट करा करो ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को। और और अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कत है या फिर किसी से रिलेटेड अगर आप लोग हमसे सवाल पूछना चाहते हैं तो पूछिए, कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you so much दोस्तों।